नमस्कार। सेंट एंजल्स की ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का स्वागत है। ये क्लास, ये कक्षा हम आपको अपने घर से ही भेजने का प्रयत्न कर रहे हैं ताकि आपकी पढ़ाई का नुकसान न हो। हमें पूर्ण आशा है कि आप सब स्वस्थ होंगे और अपने घरों में ही होंगे। लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन करें। देखिए, आज मैं आपके सामने कक्षा नौवीं का, कक्षा नाइन, नाइन्थ का एक HINDI VYAKARAN का टॉपिक लेकर उपस्थित हूँ, जिसका नाम है अर्थ के आधार पर VAKYA KE BHED। अर्थ के आधार पर VAKYA KE BHED हमने पूरी तरह से पढ़ लिए हैं, उनके भेदों को क्रमशः हमने पढ़ा। अब हम उसकी कुछ एक्सरसाइज कर रहे हैं। एक्सरसाइज में देखिए, एक्सरसाइज का सॉल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, एक्सरसाइज नंबर 19, एक्सरसाइज नंबर 19 है। 19 का सेकंड क्वेश्चन है प्रैक्टिस पेपर में, अर्थ के आधार पर VAKYA KE BHED में। देखिए क्वेश्चन है, अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद बताइए, वाक्य भेद बताइए। देखिए पहला जो क्वेश्चन है, पहला जो वाक्य है, प्रातः भ्रमण स्वास्थ्य के लिए, स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। ये एक जानकारी दे रहा है, एक साधारण कथन है, सामान्य कथन है, एक, तो ये विधानवाचक वा-, वाक्य हो जाएगा। तो यहाँ हम लिखेंगे विधानवाचक साइड में, क्योंकि हमें भेद बताना है। दूसरा है, कोई मेरी बात नहीं सुनता, यहाँ बात का न सुनना यानी कार्य का न होना पाया गया है, इसमें नहीं शब्द है, तो इसलिए ये निषेधवाचक वाक्य है। तीसरा है, यदि दृढ़, यदि निश्चय दृढ़ हो तो सफलता निश्चित है। यहाँ सफलता निश्चित होना दृढ़, निश्चित दृढ़ पर निर्भर है, यहाँ एक काम दूसरे कार्य पर निर्भर है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, यदि तो का भी प्रयोग हो रहा है, तो यहाँ संकेतवाचक वाक्य है। फोर्थ सेंटेंस है, संभवतः मैं भी, मैं भी चला जाऊं। संभवतः मैंने बताया था आपको, शायद, संभवतः आदि शब्दों का प्रयोग संदेहवाचक वाक्य में हो जा, हो सकता है। संभवतः मतलब संभावना है मेरे जाने की, निश्चित नहीं है, इसलिए यह संदेहवाचक वाक्य है। आगे है फिफ्थ, अरे इतनी ऊंची इमारत, यहाँ देखकर देखिए विस्मय, एक आश्चर्य का बोध हो रहा है इमारत को देख करके। अरे शब्द का प्रयोग हो रहा है, विस्मय सूचक शब्द है, इसके बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह का भी प्रयोग हो रहा है, तो इस तरह से ये विस्मयवाचक वाक्य है। सिक्स है, हमारे विद्यालय में खुला मैदान है, एक साधारण सी जानकारी है, विधानवाचक वा-, वाक्य है। रमन नहीं आया, निषेधवाचक वाक्य है, रमन नहीं आया क्योंकि नहीं शब्द का प्रयोग हो रहा है। वह, वह शायद ही आए, यहाँ भी देखिए शायद शब्द का प्रयोग हो रहा है, इसलिए संदेहवाचक वाक्य है, कार्य का होना निश्चित नहीं है। मैंने आज गृह कार्य नहीं किया, यहाँ नहीं शब्द का प्रयोग हो रहा है, इसलिए निषेधवाचक वाचक वाक्य है। अरे इतना लंबा सांप, यहाँ भी आश्चर्य का बोध हो रहा है, अरे शब्द है, इसलिए विस्मयवाचक वाक्य है। हमें विनम्रता से बात करनी चाहिए, सामान्य सी बात है, साधारण कथन है, तो विधानवाचक वाक्य है। कुतुब मीनार, कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ए, ए, ऐबक ने बनवाया था। कुतुब कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, ये बनवाया नहीं है, यहाँ पर करवाया था, इसलिए यहाँ थोड़ी मिस्टेक है प्रिंट में, करवाया था। तो ये सामान्य सी जानकारी का इसमें बोध हो रहा है, ये विधानवाचक वाक्य होगा। आगे है थर्टीन्थ, तेरहवां है, अरे बाप रे वह छत से कूद गया, ये शोक को प्रकट कर रहा है यहाँ। अरे बाप रे ये विस्मय सूचक शब्द है, विस्मयादि बोधक चिन्ह का भी प्रयोग किया गया है, तो ये विस्मयवाचक वाक्य होगा। लगता है आज तेज धूप होगी, लगता है आज तेज धूप होगी, तो ये जो है विधानवाचक वाक्य है, सामान्य सी जानकारी इसमें प्रकट हो रही है। आगे है कि किसी की शिकायत करना बुरी आदत है। वैसे ये फोर्टीन्थ जो चौदहवा है, लगता है आज तेज धूप होगी, ये संदेहवाचक वाक्य भी हो सकता है। इसको हम संदेहवाचक में ही रखेंगे क्योंकि लगता है, निश्चित नहीं है, संदेह है, अभी डाउट है, संदेहवाचक वाक्य। तो इस तरह से ये जो है फोर्टीन्थ है संदेहवाचक वाक्य। फिफ्टींथ है, पंद्रहवां है, किसी की शिकायत करना बुरी आदत है, तो यहाँ जो है विधानवाचक वाक्य है। सोलहवां है, तुम कमरे से निकल जाओ, ये देखिए आज्ञा यहाँ निर्देश दिया गया है, आदेश दिया गया है, तुम कमरे से निकल जाओ, ये आज्ञावाचक वाक्य होगा। अरुणेश विद्यालय नहीं आया, यहाँ नहीं आया नहीं शब्द का प्रयोग है, इसलिए निषेधवाचक वाक्य होगा। सूर्यास्त पश्चिमी दिशा में होता है, ये सामान्य जानकारी का बोध हो रहा है, इसलिए विधानवाचक वाक्य है। सो अब हम आपको इससे नेक्स्ट एक्सरसाइज होमवर्क के रूप में देंगे, वह आप करेंगे, कल हम उसका सॉल्यूशन कराएंगे। धन्यवाद।